नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। Australia में लाखों मधुमक्खियों को मार रहा है क्योंकि एक parasite फैल रहा है और ये parasite है Varroa Mite. छोटा सा सीड साइज्ड parasite है जो पहली बार स्पोर्ट हुआ था सिडनी में। अभी ये इतना हद तक फैल चुका है दोस्तों कि Australia का जो multi million dollar Honey Industry है इसके लिए एक मासिव थ्रेट बन गया है। तो Australia में ऑलरेडी मिलियंस of bees को मार चुके हैं ताकि ये parasite और नहीं फैलने के लिए। इस तरह डोमेस्टिक बर्ड्स को भी मारते हैं दोस्तों, जब कोई वायरस वगैरह फैलते हैं उसे क्या बोलते हैं, कल्लिंग बोलते हैं। वैसे कल्लिंग के बारे में हमने कई बार डिस्कस किया है। रिसेंटली केरला में जब डक्स में बर्ड फ्लू फैल रहा था तो काफी सारे डक्स को इस तरह मार दिया था, कल्लिंग किया था बेसिकली। तो बेसिकली कल्लिंग मतलब क्या होता है, सेलेक्टिव स्लॉटर आप बोल सकते हो दोस्तों। जो इन्फेक्टेड है एनिमल या बर्ड उसको मार देना ताकि वो वायरस आगे नहीं फैलने के लिए। तो आजकल Australia में कॉलोनीज ऑफ हनी बीज को लॉकडाउन में डाल रखा है, मतलब जो अभी तक इन्फेक्टेड नहीं है उन्हें लॉकडाउन में डाल रखा है, बेसिकली आइसोलेट किया हुआ है। वैसे उधर एक एराडिकेशन जोन भी क्रिएट किया है दोस्तों, मतलब जहां पे साइट होता है ये parasite उससे कम से कम छह मील दूरी पर एक एराडिकेशन जोन क्रिएट करते हैं, उधर जाके पूरे जो बीस है उन्हें एक्सटर्मिनेट करते हैं। अब दोस्तों Varroa Mite के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स। Varroa Mite या फिर वरोवा डिस्ट्रक्टर एक पैरासिटिक इंसेक्ट है जो हनी बीज को अटैक करते हैं और उनके अंदर रहकर खुद को फीड करते हैं। वैसे पैरासाइट्स का मतलब क्या होता है दोस्तों, ऐसा ऑर्गेनिजम्स जो एक होस्ट ऑर्गेनिज्म के बिना रह नहीं पाता है। बेसिकली क्या करते हैं दोस्तों, ये दूसरे एक होस्ट ऑर्गेनिज्म के शरीर पर घुसते हैं या फिर उनके शरीर में अटैच्ड हो जाते हैं और होस्ट ऑर्गेनिज्म के शरीर में जितने न्यूट्रिएंट्स वगैरह है उसे डिराइव करते हैं। इससे क्या होगा, जो होस्ट ऑर्गेनिज्म है उनको सफिशिएंट न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलेगा। तो बेसिकली पैरासाइट्स आने से जो होस्ट ऑर्गेनिज्म है उनके लिए अच्छा नहीं है। तो ये जो parasite है Varroa Mite, ये हनी बीज को अटैक करते हैं। जैसे कि आप इस फोटो में देख सकते हो, ये हनी बी है, इसके ऊपर बैठा हुआ है, देखिए एक दो तीन आगे। तो ये धीरे धीरे इस हनी बी को खत्म करेगा और ऐसा है ये बहुत जल्दी स्प्रेड हो जाता है और entire colonies of honey bees को ये खत्म कर सकते हैं। अब ये जो Varroa Mite है, they often travel from bee to bee and also via beekeeping equipment such as combs that have been extracted. देखिए एक तो बात है ये एक बी से दूसरा बी तक ट्रैवल करेगा, दूसरी बात यह है बी कीपिंग इक्विपमेंट्स जितने हैं उससे भी ये ट्रैवल हो सकता है। अगर आप ये बी कीपिंग इक्विपमेंट्स को एक जगह से दूसरे जगह लेके जाओगे, उसी में ये Varroa Mite रहेगा तो दूसरे जगह भी ये स्प्रेड हो जाएगा। और ये Varroa Mite के स्प्रेड की वजह से दुनिया भर में number of honey bee colonies में डिक्लाइन नजर आया है। अब दोस्तों Varroa mite mainly feed and reproduce on larvae and pupae in the developing brood. देखिए हनी बीज का जो अर्ली स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट है, जब ये लार्वे एंड पूपे रहते हैं उसी टाइम ये Varroa Mite इन्हें अटैक करते हैं। वैसे अडल्ट हनी बीज के ऊपर भी ये रहते हैं, फिर भी ये सबसे ज्यादा कॉन्सेंट्रेट करता है लार्वे एंड पूपे के ऊपर। इस वजह से क्या होगा, वो हनी बीज का ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ठीक से नहीं होगा।
And it causes malformation also. ठीक है, तो जैसे जैसे माइट का पॉपुलेशन इंक्रीज होगा over the course of time, ये जो सिम्टम्स है बेसिकली जो मालफॉर्मेशन है ये भी आपको ज्यादा देखने को मिलेगा। मतलब पूरे जो बी कॉलोनीज में आपको क्रिपल्ड बीस नजर आएंगे, मतलब जो अपंग है या फिर विकलांग है, तो इस तरह के बीज आपको नजर आएगा फिर बी कॉलोनीज में। उनका फ्लाइट परफॉर्मेंस भी इंपेयर्ड होगा दोस्तों, मतलब ये ठीक से उड़ नहीं पाएंगे। Lower rate of return to the colony रहेगा। ये क्या होता है दोस्तों, देखिए बीज हमेशा कॉलोनीज में रहते हैं। अब ये कॉलोनी छोड़कर जाते तो है पर ये वापस भी आते हैं। पर इस तरह के जो बीज है जिन्हें बचपन में Varroa Mite का इन्फेक्शन हुआ, इनका लोअर रेट ऑफ रिटर्न रहते हैं एंड ऑब्वियसली इनका रिड्यूस्ड लाइफ स्पैन भी रहेंगे, ये बहुत जल्दी मर भी जाएंगे। अब दोस्तों वरोवा आउटब्रेक इन Australia, इस माइट को पहली बार डिटेक्ट किया था near the port of Newcastle. तब से अब तक ये डेडली इंसेक्ट्स 400 डिफरेंट साइट्स में स्प्रेड हुआ है दोस्तों एंड ओवर 6 मिलियन बीज को ऑलरेडी ये डिस्ट्रॉय कर चुके हैं। तो जैसे Varroa Mite का डिटेक्शन हुआ कंट्री में, न्यू साउथ वेल्स की जो अथॉरिटीज है इन्होंने स्ट्रिक्ट बायोसिक्योरिटी जोन्स एस्टैब्लिश किया है, basically movement of bees, hives, honey comb ये सबको लिमिट करने के लिए। अब बात यह है दोस्तों, न्यू साउथ वेल्स में जहां पे ये आउटब्रेक हुआ है उसे 378 किलोमीटर दूरी पर भी सिमिलर आउटब्रेक हुआ है, मतलब इतने दूर तक ये ऑलरेडी स्प्रेड हो चुका है। काफी खतरनाक कंडीशन है। और एक इंपॉर्टेंट बात यह है दोस्तों, the mites do not feed on Australia's native bees. देखिए Australia में दो तरह का बीस है, एक तो नेटिव बीस है जो Australia के लिए एंडेमिक है और दूसरे कंट्री से भी इन्होंने बीज को इंपोर्ट किया है और उधर ही हनी प्रोडक्शन हो रहा है। अब ये जो माइट्स है Australia का जो नेटिव बीस है उसे अफेक्ट नहीं कर रहा है, ओनली जो नॉन नेटिव स्पीशीज है उसे अफेक्ट कर रहा है। पर बात यह है Australia की जो Honey Industry है वो प्राइमरली नॉन नेटिव बीज के ऊपर डिपेंडेड है। इससे पहले भी Australia में इस तरह का आउटब्रेक्स हुआ है दोस्तों, 2016 में, 2019 में और 2020 में। तो दोस्तों फाइनली जैसे मैंने आपको पहले बोला, ऑस्ट्रेलियन अथॉरिटीज ने ये virtual lockdown of the beehives order किया है in the affected area of the state. क्या है बीहाइव्स? जहां पे ये हनी बीज को रखा जाता है, ठीक है। तो ये बीहाइव्स अभी अफेक्टेड एरिया से बाहर मूव नहीं कर सकते, ऑस्ट्रेलियन अथॉरिटीज ने लॉकडाउन इंपोज किया है। पर देखिए दोस्तों, नॉर्मली ये बीहाइव्स को ट्रांसपोर्ट किया जाता था एक जगह से दूसरा जगह तक, क्योंकि हनी बी से पोलिनेशन होता है। अब क्रॉप्स का डेवलपमेंट के लिए पोलिनेशन कितना इंपॉर्टेंट है ये मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। तो आजकल ये जो बीहाइव्स का मूवमेंट नहीं होने की वजह से Australia का 15 बिलियन हॉर्टिकल्चर इंडस्ट्री अफेक्ट हो रहा है दोस्तों, क्योंकि पोलिनेशन ठीक से नहीं हो पा रहा है। ऊपर से already global farming industry suffer कर रहा है दोस्तों।
एक तो फर्टिलाइजर्स का प्राइस ज़्यादा हुआ है, फ्यूल एंड मशीनरी का प्राइस ज़्यादा हुआ है, सप्लाई चेन में प्रॉब्लम्स है, मतलब चीज़ें ठीक से पहुंच नहीं रहा है। एक तो कोरोना वायरस पैंडेमिक की वजह से, दूसरा रशिया यूक्रेन क्राइसिस की वजह से। अगर ये लॉकडाउन ज़्यादा दिन के लिए रहेंगे तो और भी क्रॉप्स, फ्रूट्स वगैरह अफेक्ट हो सकता है, जैसे कि macadamia nuts, blueberries, cherries, avocados etcetera. क्योंकि आजकल चीज़ों का मूवमेंट नहीं हो पा रहा है, जितने भी अफेक्टेड एरिया से उधर से सारे मूवमेंट्स को बंद किया है ऑस्ट्रेलियन अथॉरिटीज ने, क्योंकि गलती से अगर एक भी ये जो पैरासाइट है ये चला गया दूसरी जगह पर तो उधर भी स्प्रेड हो जाएगा। तो दोस्तों दैट्स इट। अब Australia के बारे में इतना कुछ बात हो गया तो Australia का मैप भी डिस्कस कर लेते हैं। Australia largest continent in the world, एक कंट्री भी है, the only continent which is a country also. Australia का मेन लैंड को छह भागों में डिवाइड किया है दोस्तों, Western Australia, Northern Territory, Queensland, South Australia, New South Wales and Victoria. अब न्यू साउथ वेल्स के अंदर एक ऑस्ट्रेलियन कैपिटल टेरिटरी है जो कैनबरा में है, और एक आइलैंड स्टेट भी है दोस्तों Australia का, वो है टास्मानिया, ठीक है, इधर है टास्मानियन सी। ऑस्ट्रेलियन कॉन्टिनेंट का वेस्टर्न साइड में है इंडियन ओशियन, ईस्टर्न साइड में है पैसिफिक ओशियन। अब दोस्तों Australian continent is situated in Oceania region. Oceania region basically एक ज्योग्राफिकल डिवीजन है जिसमें चार मेन रीजन्स आता है, Micronesia, Melanesia, Australasia and Polynesia. वैसे ऑस्ट्रेलेशिया में Australia एंड न्यूजीलैंड है। और आपको पता ही होगा माइक्रोनेशिया, मेलानेशिया, पोलिनेशिया, इसमें काफी सारे छोटे-छोटे आइलैंड कंट्रीज भी है, ठीक है। और एक चीज आप ध्यान दीजिए दोस्तों, ये जो हवाई आपको दिख रहा है ये पोलिनेशिया का पार्ट है, पर हवाई यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का पार्ट है। तो दोस्तों that's the end of it. I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.